नमस्कार आप देख रहे हैं आइडिया सिटी न्यूज नेटवर्क और मैं हूँ आपके साथ अश्मिता तिवारी मंगलवार को इंटर की परीक्षा देने जा रही भवानंदपूर पंचायत के शिवनगर सरेया निवासी 18 वर्षे करीना कुमारी की जान एक अन्य अंद्रित पिकप ने ले ली छात्रा रामकुमार शाह की पुत्री थी ये सड़क हाथसा दोपेर करीब एक बजे बेगुसराई वीरपूर संजाद पत पर फुलवारी चौक के पास हुआ छात्रा की मौत से आक्रोशित लोगों ने रोट जाम कर दिया जिसे सड़क पर घंटो आवाजा ही बाधित हो गई सानी लोगों ने वहीं बताया कि छात्रा अपने पिता के साथ बाइक से बेगुसराई जा रही थी कि तबी फुलवारी चौक के पास से पीछे से आ रही आनी अंत्रे पिकप ने उसकी बाइक में ठोकर बार दी इसे बाइक पर पीछे बैठी चात्रा रोट पर सिर के बल ही गिर गई सिर में तेज चोट लगने से चात्रा तुरंत भेहोश हो गई उसके पिता राम कुमार भी सड़क पर गिर गए और जखमी हो गए स्थानिय लोगों ने पिकप को रोग कर चात्रा को इलाज के लिए बेगु सराय भीजा इतना सल पर आने की मांग कर रहे थे तरक हाते की सूचना मिलते ही धाना द्यक्ष सम्रेंद्र कुमार तुरंत मौके पर पहुंच गए बीडियो अरुन कुमार निराला सीओ ललिता कुमारी प्रकाइन प्रमुख मीरा देवी और प्रमुख सुमोध पासवान पाच सुबोध बावननपुर के मुख्या दिपक कुमार डीपर पंचायत के मुख्या राजीव कुमार पर्रा के पंसस नवीन कुमार पूर्व पंसस अजे कुमार जहाज जिला परिशत प्रतिनिदीव भाजपा नेता रोशन चौरसिया आदी कई नेता भी फुलकारी चौक पहुंच कर लोगों को समझा बुजा कर शांत कराया अधिकारियों ने वहीं कहा कि प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही चात्रा के परिजन को पांच लाक रुपए की सरकारी मदद मिलेगी तब लोगों ने जाम समाप्त कर शव को पोस्मॉटम के लिए जाने दिया मृतक एमार जेडी क पॉलिच बेगुसराई के इंटर की चात्रा थी जिसके फायन एक्जाम जेह के हाई स्कूल बेगुसराई में देने के लिए जा रही थी तब ही जंदगी की अंतिम इम्तिहान देडाली मृतक चार बहने में तीसरी नंबर पर थी वहीं मृतक के परिजन में घटना की जानक रही थी एक्जाम देने के लिए जाहिर ही इनका नाम क्या था इनका नाम क्या था घर मुधफरा वाड नंबर पता नहीं है आपकी रिस्ता में यह कौन लगती है मुषरी बहन है इनके पिता का क्या नाम राजकुमार